क्या आप जानते हैं कि USSR यानी सोवियत संकित आना साथ जोसफ स्टालिन की बेटी स्वेतलाना ने एक इंडियन नड़के से शादी की थी जिसका नाम ब्रिजेश सिंग था यही नहीं स्वेतलाना साल 1967 में अपने पती की अर्थियों को गंगा में प्रवाहित करने के लिए भारत भी आई थी सप्राइजिनली इस बात की ख़बर ना तो अमेरिका की खूफिय एजिंसी सियाईयो को लगी थी और ना इंडियन प्रेस को इसकी हवा लगी थी स्वेतलाना चार महीने तक प्रताबगड जिले में अपने पती गेगाओं में रुकी थी इसके बाद वो दिल्ली पहुँची और एक रात वो चुप चाप दिल्ली में अमेरिके एंबसी पहुँच गई उन्होंने तब के ततकालीन अमेरिके डिप्लोमाट से रिक्वेस्ट करते हुए कहा था कि मैं यानि स्टैलिंग की बेटी स्वेतलाना अमेरिका में राजनीतिक शरण लेना चाहती हूं जिसके बाद CIA और अमेरिकी डिप्लोमाट स्वेतलाना को रातो रात खुफिया तरीके से भारत से उडा ले गए इंटरनाशनल मीडिया और दुनिया को इसकी खबर दूसरे दिन जाकर लगी थी So these were the two interesting facts about स्वेतलाना In case आप ये पूरे स्टोरी जाना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको दो बुक्स रिफर करूंगी पहली Life in American Politics and Diplomatic Years in India By Richard Sellits दूसरी स्वेतलाना की ओटो बाइग्रफी है जिसका नाम है One Year आप इन दोनों बुक्स को पढ़ सकते हैं और स्टोरी को और डीटेल में समझ सकते हैं Thank you